आज मैं आपको दो indicators बताऊंगा, smooth moving average, squeeze momentum. और अगर आप वीडियो को लास्ट तक देखते हो तो आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया सरप्राइज़ है, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप इन दोनों indicators की एक्यूरेसी को और कैसे बढ़ा सकते हो। Smooth moving average indicator कुछ ऐसा दिखाई देता है। यहाँ पे आपके चार्ट पे बीच में एक लाइन आ जाता है। ये वाला इंडिकेटर भी बाकी moving average indicator के जैसा ही है, लेकिन थोड़ा सा बता देता हूँ कि ये काम कैसे करता है। ये एक ट्रेंड फॉलोइंग इंडिकेटर है जो प्राइस की वॉलेटिलिटी को कम करके प्राइस का स्मूथ मोमेंटम शो करता है, यानी कि इसमें आपको काफ़ी स्मूथ सिग्नल्स मिलेंगे। सिंपल भाषा में कहा जाए तो मार्केट का ट्रेंड बताएगा। इसे भी वैसे ही यूज़ करना है। इसमें डिफ़ॉल्ट सेटिंग सेवन का है, इसे चाहो तो आप चेंज कर सकते हो, आप अपने हिसाब से आप चेंज कर सकते हो। अगर आपको स्विंग ट्रेडिंग करनी है तो आप इस सेटिंग को थर्टी या फिर उससे ज़्यादा का रख सकते हो। अगर आपको इंट्राडे करनी है तो आप मैक्सिमम ट्वेंटी का रख सकते हो इस वाले सेटिंग को। तो मैं फ़िलहाल के लिए ट्वेंटी रख रहा हूँ। अब आपको ये वाला इंडिकेटर काफ़ी क्लियर दिखाई दे रहा होगा। अब इसमें करना क्या है, जब भी आपको कैंडल्स इस लाइन के ऊपर बनती हुई दिखाई देती है तो ऐसा आपको समझ जाना है कि प्राइस अपने अप ट्रेंड में है। यहाँ पर सिर्फ आपको बाय के ही ट्रेड लेने हैं। और अगर आपको दिखाई देता है कि प्राइस यानी कि कैंडल्स इस लाइन के नीचे बन रही है तो आपको ये समझ जाना है कि जो प्राइस है वो एक डाउन ट्रेंड में है। यहाँ पर आपको सिर्फ सेल के ही ट्रेड लेने हैं। तो इसमें सबसे पहला चीज़ तो आपको ट्रेंड पता चल गया। अब उसके बाद अगर आपको ब्रेकआउट पे एंट्री लेना है तो वो आप कैसे कर सकते हो। जैसे कि अगर ब्रेकडाउन हुआ तो वहाँ पे आप कैसे कैसे एंट्री ले सकते हो। जैसे कि आपको इस लाइन का ब्रेकआउट होते हुए दिखाई देता है। जैसे अगर आपको एक साइडवेज ट्रेंड यहाँ पे दिखाई दे रहा है, उसके बाद एक बड़ी सी रेड कैंडल ने इस लाइन के नीचे अगर क्लोजिंग दी है तो यहाँ पर आप एंट्री ले सकते हो। आपका स्टॉप लॉस इसी वाले ग्रीन कैंडल का हाई रख सकते हो और आपका टारगेट फर्स्ट सपोर्ट जोन रहेगा। जैसे कि यहाँ पे आपको क्लियर टारगेट मिलते हुए दिखाई भी दे रहा होगा। तो इस तरीके से आप ब्रेकआउट को भी ट्रेडिंग कर सकते हो। तो एक मैं आपको बाय का ट्रेड दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे आपको एक बाय का और सेल का दोनों का ही आपको ट्रेड दिखाई दे रहा होगा। सो यहाँ पे देखो, जब भी इस लाइन के ऊपर जाकर कोई कैंडल क्लोज करती है, स्ट्रॉन्ग कैंडल, ठीक है, जैसे कि अब यहाँ पे इस वाले कैंडल को आप देखो, इस वाले कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है, लेकिन इसकी जो ऊपर वाली शेडो है ना वो बड़ी है, तो यहाँ पर आपको एंट्री नहीं लेनी है। आपको एंट्री तब लेनी है जब एक प्रॉपर अच्छी ग्रीन कैंडल इसके ऊपर जाकर क्लोजिंग दे। तो सेकंड वाली कैंडल आपको दिखाई दे रहा होगा कि इसने प्रॉपर क्लोजिंग दिया है, तो आप यहाँ पे एंट्री लोगे। आपका स्टॉप लॉस आप चाहो तो इस वाले कैंडल का लो को भी, लो भी रख सकते हो। और आपका टारगेट क्या रहेगा इसमें, फर्स्ट रेजिस्टेंस रहेगा, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा होगा कि इसमें भी टारगेट कंप्लीट हुआ है। और इसी तरीके से आपको यहाँ पे सेल का भी दिखाई दे रहा होगा कि सेल का जब सिग्नल मिला तो एक बड़ी सी रेड कैंडल ने इस लाइन के नीचे आकर क्लोजिंग दी और यहाँ पे आपको टारगेट क्लियर दिख भी रहा होगा। और मैं आपको दिखा दूं कि ये क्लियर सा सपोर्ट जोन होगा, तो थोड़ा सा इसको छोटा कर लेता हूँ और दिखा देता हूँ। मैं अभी चार्ट नहीं देखा था, तो यहाँ पे देख सकते हो आपको एक सपोर्ट जोन भी दिखाई दे रहा होगा। तो मैंने यहाँ पे ऐसा ही गैस किया था कि यहाँ पे सपोर्ट होगा और आपको दिखाई भी दे रहा होगा कि टारगेट इसमें भी कंप्लीट हुआ है, सपोर्ट तक आया है प्राइस। तो इस तरीके से आप इस इंडिकेटर को यूज़ कर सकते हो, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। अब इसके बाद है नेक्स्ट indicator squeeze movementum. तो चलिए squeeze movementum indicator को, जो कि हमारा नेक्स्ट इंडिकेटर है, उसे अप्लाई करते हैं और बताता हूँ कि कैसे आपको इसे यूज़ करना है। सो ये रहा हमारा squeeze movementum और ये कुछ इस तरीके से रंग बिरंगा आपको दिखाई देगा। आपको नीचे की साइड में ये वाला इंडिकेटर दिखाई दे रहा होगा। काफ़ी सिंपल है यार इसे भी यूज़ करना। सो, इस वाले इंडिकेटर की सेटिंग को बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करना है, जैसे कि हमने पहले वाले में किया था, पर इसमें बिल्कुल नहीं करना है। और ये इंडिकेटर कैसे काम करता है थोड़ा सा बता देता हूँ। ये भी एक वॉलेटिलिटी बेस्ड इंडिकेटर है जो मार्केट की मोमेंटम और वॉलेटिलिटी को एनालिसिस करने के लिए यूज़ करते हैं, या फिर आप कह सकते हो कि वॉलेटिलिटी को शो करता है। जब मार्केट में वॉलेटिलिटी कम हो और प्राइस एक नैरो रेंज में मूव कर रहा हो, तब ये जो इंडिकेटर है वो लो वैल्यू शो करता है। जैसे कि यहाँ भी आपको दिखाई भी दे रहा होगा कि इस इंडिकेटर ने बहुत ही लो वैल्यू शो किया है। अब ऐसे ही अगर प्राइस एक्सपेंड होता है, यानी कि प्राइस का जो रेंज है वो खुलने लगता है, बढ़ने लगता है, प्राइस अचानक से मूवमेंट करने लग जाता है, तब ये वाला इंडिकेटर एकदम हाई वैल्यू शो करता है, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई भी दे रहा होगा। जैसे कि प्राइस यहाँ पे थोड़ा सा इसे छोटा कर लेते हैं, प्राइस एकदम से यहाँ पे आपको बढ़ते हुए दिखाई दे रही है और इस इंडिकेटर में भी आपको जो वॉलेटिलिटी है वो काफ़ी हाई दिखाई दे रही है। इसका मतलब समझ सकते हो कि ये वाला जो इंडिकेटर है वो मोमेंटम को बताता है कि मोमेंटम कितने टाइम तक रहने वाला है। इस इंडिकेटर में आपको दिखाई भी दे रहा होगा कि इस इंडिकेटर में यहाँ तक एकदम हाई वॉलेटिलिटी थी, उसके बाद अचानक से वॉलेटिलिटी गिरने लगी और आपको यहाँ पे दिखाई भी देगा कि प्राइस भी यहाँ से गिरने लग गई। अब मैं आपको बताता हूँ वो सरप्राइज़। अब इसे सरप्राइज़ तो नहीं कह सकते, तो मैं आपको एक ऐसा तरीका बताता हूँ जिससे आप इस इंडिकेटर की, यानी कि इन दोनों ही इंडिकेटर की एक्यूरेसी को आप और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हो। सो बस आपको करना क्या है, यहाँ पे हमने जो एस एम एम ए जो इंडिकेटर हमने सीखा अभी smooth Moving Average, इसे एनेबल कर देना है। अब इसके बाद यहाँ पर आप गाइस देखो, अब आपको इन दोनों इंडिकेटर को कंबाइन करके यूज़ करना है। जैसे कि यहाँ पे आपको एक ब्रेकआउट होते हुए दिखाई दे रहा होगा, दे रहा होगा। तो अब आपको सेकंड वाले इंडिकेटर में देखना है कि जहाँ पे ब्रेकआउट हो रहा है वहाँ पे वॉलेटिलिटी कितनी है। अगर आपको ऊपर की साइड ब्रेकआउट दिखाई दे रहा है तो आपको यहाँ पे जो वॉलेटिलिटी है वो ग्रीन में दिखाई देनी चाहिए। अगर आपको ऐसा दिखाई देता है और वॉलेटिलिटी बढ़ते हुए दिखाई देता है, जैसे कि यहाँ पे आपको वॉलेटिलिटी भी बढ़ते हुए दिखाई दे रही होगी, यानी कि आप सिंपल सा कह, कह सकते हो कि वॉल्यूम यहाँ पे बढ़ रहा है, ठीक है। वॉलेटिलिटी, वॉलेटिलिटी ये वाला जो वर्ड है ना, थोड़ा सा बोलने में मुश्किल होता है, तो आप वॉल्यूम भी कह सकते हो, दोनों का मतलब बिल्कुल सेम होता है। तो वॉल्यूम बढ़ रहा है और यहाँ पे आपको एक ब्रेकआउट भी दिख रहा है, तो अब आप यहाँ पे कंफर्म हो सकते हो कि गाइस अब तो प्राइस बढ़ने वाला है यार। तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हो गाइस, बाय के ट्रेड ले सकते हो और बाय के ट्रेड लेने के बाद आप देख सकते हो टारगेट कितना मिला आपको यहाँ पे, ठीक है। सेम ऐसे ही आप अपोजिट डायरेक्शन में भी कर सकते हो, जैसे कि आपको यहाँ पे आपको एक ब्रेकडाउन मिला है। अब ब्रेकडाउन जहाँ पे मिला है वहाँ पे आपको देखना है कि वॉलेटिलिटी जो है, अब इसमें तो आपको गिरते हुए दिखाई देगा, वॉल्यूम में आपको बढ़ते हुए दिखाई देगा वॉल्यूम इंडिकेटर में। लेकिन अब ये एक वॉलेटिलिटी बेस्ड इंडिकेटर है तो इसमें वॉल्यूम वॉलेटिलिटी गिरते हुए दिखाई देगा। तो जैसे कि यहाँ पे आपको जो वॉलेटिलिटी है वो गिरते हुए दिखाई दे इस वाले इंडिकेटर में, सेकंड वाले में, इस वाले पे, और एक ब्रेकआउट दिखाई दे, तो इसका मतलब आप यहाँ पे कंफर्म हो सकते हो कि अब प्राइस सच में गिरने वाली है, यानी कि आपको अच्छा खासा एक मोमेंटम मिलने वाला है नीचे के साइड, क्योंकि ये वाला जो सेकेंड इंडिकेटर है ना, ये हमारा मोमेंटम भी बताता है। तो इस तरीके से आप इस इंडिकेटर का यूज़ करके, इन दोनों ही इंडिकेटर को कंबाइन करके आप एक बहुत ही बढ़िया सा, यानी कि अपनी ट्रेडिंग की एक्यूरेसी को आप काफ़ी हद तक बढ़ा सकते हो। तो इसमें आपको कई सिग्नल्स मिल जाएंगे, तो उन्हीं सिग्नल्स को यूज़ करके आप इसमें ट्रेड कर सकते हो। सो फिलहाल एक और सिग्नल मैं आपको दिखा दूं, यहाँ पे आपको एक और ब्रेकआउट मिला होगा, जैसे कि इस कैंडल ने ब्रेकआउट दिया है ऊपर की साइड, और यहाँ पे इसी कैंडल के आसपास आपको देखना है क्या वॉल्यूम बढ़ रहा है, सॉरी क्या वॉलेटिलिटी बढ़ रहा है, तो आप श्योर हो सकते हो कि प्राइस ऊपर ही जाने वाला है, तो आप बाय कर सकते हो। स्टॉप लॉस और टारगेट क्या रखना है आपको वो तो मैंने पहले ही बता दिया, लेकिन अगर आपको स्टॉप लॉस को ट्रेल करना है तो वो आप कैसे कर सकते हो। आपको इस इंडिकेटर को देखना है, सेकेंड वाले को, मतलब कि squeeze movementum indicator को आपको देखना है। आपको देखना है क्या वॉलेटिलिटी गिर रही है। अगर अगर आपको वॉलेटिलिटी गिरते हुए दिखाई देती है तो सिंपली आप ये समझ जाना कि अब मोमेंटम नहीं रहा, अब यहाँ से प्राइस में रिवर्सल आ सकता है, यानी कि प्राइस गिर सकता है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई भी दे रहा होगा। उसके बाद यहाँ पे एक ब्रेक डाउन हुआ, ब्रेक डाउन हुआ, उसके बाद आप यहाँ पे देखो इस इंडिकेटर में यहाँ पे बहुत कम वॉलेटिलिटी है, यानी कि वॉलेटिलिटी यहाँ पे बढ़ा ही नहीं। तो आप बिल्कुल श्योर हो सकते हो नेक्स्ट कैंडल में कि भाई यहाँ पे तो अब प्राइस ज़्यादा गिरने वाला नहीं है, क्योंकि रिवर्सल वापस आ सकता है। और जब भी ब्रेकआउट होता है ना तो आपको उसी कैंडल में एंट्री नहीं लेनी है, जब भी उसका लो ब्रेक हो ना तभी आपको एंट्री करनी चाहिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे लो ब्रेक नहीं हुआ है, तो आपका यहाँ पे एंट्री भी नहीं बनता है। तो इसीलिए मैंने कहा था कि वीडियो को पूरा देखना ज़रूर। अब जो लोग यहाँ तक इस वीडियो को देखे होंगे ना उन्हें बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। तो जिन लोगों ने यहाँ तक वीडियो देख लिया ना उनके लिए एक और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बोनस टिप मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। वैसे तो stock market के टिप्स आपको कई जगह मिल जाएंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट टिप्स नहीं मिलेंगे। तो देखो गाइस, ये सिर्फ इंडिकेटर है, हंड्रेड परसेंट सिग्नल एक्यूरेट हो ऐसा पॉसिबल ही नहीं है। सो indicators को सही तरीके से यूज़ करने के लिए आपको प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग और एक्सपीरियंस की ज़रूरत होती है। सो इसीलिए जब भी आप कुछ नया सीखते हो ना तो सबसे पहले आपको पेपर ट्रेड करके देखना चाहिए stock market में, एंड उसके बाद आपको डायरेक्ट रियल मनी से अप्लाई करना चाहिए। अब बाकी indicators को सीखना चाहते हो तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thanks for watching.